नमस्कार व्यूअर्स, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Kahani Kursi Ki। मैं हूं सौरभ शर्मा, आपके साथ मेहमानों के साथ हाजिर हैं हम। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, विजय त्रिवेदी जी हमारे साथ हैं, बहुत स्वागत है आप दोनों का। हमारे साथ अवधेश कुमार जी, समीर शेवगांवकर साहब आ चुके हैं, बहुत स्वागत है आप दोनों का भी। बात आज व्यूअर्स करेंगे राहुल गांधी की। जी हां, राहुल गांधी चले विदेश और विदेश में जो इस वक्त वो बोल रहे हैं उस सब की बात करना बहुत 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 जरूरी है, क्योंकि राहुल गांधी अभी केवल वहां वो गए हैं तो वो दो हज़ार चौबीस का चुनाव और उसमें क्या हुआ वही नहीं बोल रहे हैं, वो आगे की बात भी बता रहे हैं। वो सिर्फ इतना नहीं बता रहे हैं कि मोदी से लोगों का डर खत्म हो गया या आ, ये, ये चुनाव निष्पक्ष नहीं था, वो आगे की कहानी भी बता रहे हैं कि हम लौटेंगे तो क्या होगा, ये भी वो बता रहे हैं। वो ये भी बता रहे हैं कि आप सब लोग मुझसे एक दूसरा सवाल हुआ है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल कि आपने इतनी S T, S T, OBC सबकी बात आपने की, आपने मुसलमानों की बात नहीं की। उन्होंने कहा नहीं मुसलमान इसमें शामिल है, मैं सबकी बात कर रहा हूं, इसमें मुसलमान भी शामिल है। अब उससे और आगे बढ़े, सिख की बात भी आई है। तो ये सारी बातें आज हम आपके सामने रखेंगे। और राहुल गांधी वो चुनाव के, लोकसभा चुनाव के नतीजों के आने के बाद भारत में बहुत बोले हैं। उन्होंने लगभग इसको अपनी जीत की तरीके से प्रोजेक्ट किया है कि हमने नरेंद्र मोदी को एब्सोल्यूट मेजोरिटी से अगर रोक लिया और कांग्रेस पार्टी सौ सीट पर पहुंच गई तो ये हमारी जीत है और मोदी की नैतिक हार है। लेकिन इस वक्त जो विदेश में बोल रहे हैं वो बड़े स्ट्रेटेजिक लेवल पर बात कर रहे हैं। वो दरअसल समझा रहे हैं कि चुनाव में क्या चला हमारे लिए। इस सवाल का यहां वो बड़ा आइडियोलॉजिकल सा जवाब देते हैं, वहां वो जब जवाब दे रहे हैं इस बात का तो बड़ा खुलकर इसका उत्तर उन्होंने दिया। तो ये सारी बातें आज हम आपके सामने रखने वाले हैं। राहुल गांधी की बहुत सारे बयान हमारे पास हैं, वो कई सारे प्रोग्राम्स में वहां पर बोले हैं। ये जो अभी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक किस्म का इंटरव्यू था, फिर इसमें पब्लिक इंटरेक्शन भी था और इस इंटरव्यू में बहुत खुलकर राहुल गांधी ने बात की है। जैसे उन्होंने कहा कि अगर देश में निष्पक्ष चुनाव होता, यही उन्होंने आधार बना दिया कि देश में निष्पक्ष चुनाव नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मैं इसको कंट्रोल्ड इलेक्शन मानता हूं, फ्री इलेक्शन नहीं मानता। ये कंट्रोल्ड इलेक्शन था क्योंकि इलेक्शन कमीशन पूरी तरीके से नरेंद्र मोदी के हाथ में था। यहां तक कि जो इलेक्शन का जो पूरा शेड्यूल बनाया गया वो इस लिहाज से बनाया गया कि क्या नरेंद्र मोदी को सूट करता है। और ये इलेक्शन कमीशन पर बड़ा खुला और गंभीर आरोप वो लगा रहे हैं। जहां जहां बीजेपी कमजोर थी जिन राज्यों में, वहां अलग तरीके से शेड्यूल बनाया गया, तरीके निकाले गए, और जहां मोदी जो हैं वो मजबूत थे वहां अलग तरीके से बनाया गया। ये उनका कहना है। वो कह रहे हैं कि दो सौ चालीस के आसपास तो भाजपा नहीं आती अगर ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता। फिर उन्होंने एक बात जो अक्सर कह रहे हैं यहां पर कि नब्बे फीसद जनता जो है एससी, एसटी, ओबीसी, अल्पसंख्यक, ये सबका कोई प्रतिनिधित्व है ही नहीं। फिर उन्होंने ये कहा, एक बात ये अच्छी है बात उनकी करने लायक है, उन्होंने कहा कि आरएसएस ये बात करता है भूतकाल की, पास्ट की। जब तक आप भविष्य की तरफ देखोगे नहीं आप पास्ट की बात करते रह जाओगे। एक आइडियोलॉजिकल मुद्दा उन्होंने दिया, इस पर हम लोग बात करेंगे। फिर उन्होंने कहा एक सेकंड में लोगों का डर खत्म हो गया, टीवी पर नतीजा देखा मोदी को नहीं आई दो सौ सत्तर सीट, दो सौ अस्सी सीट, डर खत्म हो गया लोगों का। अब कोई मोदी से डरता नहीं देश के अंदर। मैं उनके सामने पार्लियामेंट में बैठता हूं, मोदी की छप्पन इंच का सीना कहीं नहीं मुझे अब दिखाई देता। हमने उनको आइडियोलॉजिकली फ्लॉप कर दिया है। आइडियोलॉजिकली नरेंद्र मोदी अब इस वक्त आइडियोलॉजिकली ट्रैप्ड है, उनका शब्द है आइडियोलॉजिकली ट्रैप्ड है, साइकोलॉजिकली, माफ कीजिएगा, साइकोलॉजिकली ट्रैप्ड है, उनको समझ में नहीं आ रहा कि हो क्या गया मेरे साथ, ये राहुल गांधी कह रहे हैं। फिर उन्होंने एक और बात कही कि राजनीति में सत्ता पाने के लिए आदमी नफरत की भाषा बोलता है, सारे लोग नेता नफरत नफरत की भाषा बोलते हैं, मैंने प्यार की बात की, क्यों एक नेता प्यार की बात नहीं कर सकता? उन्होंने कहा मैं रेस्टोरेंट में अब जाता हूं, पहले कभी नहीं होता था, आधा रेस्टोरेंट खड़ा होकर के मुझे देख के कहता है I love you Rahul ji, तो ये पहले कभी नहीं होता था, तो ये परिवर्तन आया है। और मैं नरेंद्र मोदी से नफरत नहीं करता, ये कह रहे हैं राहुल गांधी। इनफैक्ट मैं कभी कभी सोचता हूं मोदी जी के बारे में, दिन में नरेंद्र मोदी के इश्यूज के बारे में सोचता हूं मैं कि ये व्यक्ति क्या सोच रहा होगा। उन्होंने कहा मैं उनके साथ एम्पैथाइज करता हूं, कंपैशन है मेरे अंदर उनके लिए, मैं सोच पाता हूं कि ये व्यक्ति कहां से आ रहा है, ये क्या बातें कर रहा है, तो क्यों कर रहा है ये। बहरहाल बहुत सारी बातें हो गई, आपको थोड़े से बयान सुना देते हैं। पहले सुने आप, राहुल गांधी कह रहे हैं निष्पक्ष चुनाव होता तो 240 तो नहीं आती भाजपा की।
I don't think the BJP, in a fair election, they were nowhere near 240 seats. No way. I mean, I'd be surprised if the they had a financial, you know, huge financial advantage. They had locked our bank accounts for one, but huge war chest. Uh, the election commission was doing what they wanted. I mean, the entire campaign was structured so Mr. Modi could, you know, do his thing across the country. States where they were weak were designed differently than states where they, they were strong. Um, so I don't, I don't view it as a free election at all. I view it as a rather controlled election.
अब राहुल गांधी की इस बात को जरा सा हम एनालाइज करें, क्योंकि देखिए इतनी सारी बातें चुनाव को लेकर के चुनाव के परिणामों पर हुई, राहुल गांधी की, की बात माने तो सब बेमानी है, इसका मतलब तो जो नतीजा आया था वो नतीजा ही फेयर नहीं है। हर्षवर्धन जी,
<laughs> नहीं, मुझे लगता है कि राहुल गांधी जहां पहुंच गए हैं और उनके बारे में एक बात मैं कभी मैंने कही थी, फिर मुझे लगा कि नहीं शायद मैं गलत था, तो गलत अगर आप हैं तो अपने को सुधार लेना चाहिए। मैंने एक बार कहा था कि राहुल गांधी दरअसल किसी भी अच्छे विषय पर बहुत ढंग से, बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से, तथ्य रखते हुए, तर्क के साथ पाँच दस मिनट बात नहीं कर सकते।
हम्म।
मेरा ये बहुत स्पष्ट मानना था राहुल गांधी के बारे में। फिर मुझे लगा कि नहीं शायद मैं गलत हूं। अब मुझे लगता है कि मैं ही सही था, मैं थोड़ा बह गया था। राहुल गांधी पिछले कुछ समय में आप देखिए वो काम कर रहे हैं जो कोई भी कर सकता है। क्या है? देश में एक से दूसरे को लड़ाना, किसी भी संस्था पर सीधे सवाल उंगली खड़ी कर देना, न्यायालय तक को कटघरे में खड़े कर देना, देश के लोकतंत्र को। अच्छा ये बताइए, जब लोग ही वोट देते हैं तो वो टीवी पे देख के कि नरेंद्र मोदी को 240 आ गई तो उनका डर क्यों खत्म होगा या डर क्यों बनेगा?
भाई डर आपका हो सकता है, नेता हो सकता है कि ताकतवर नरेंद्र मोदी से डरते हो, नरेंद्र मोदी के पास ज्यादा शक्ति है तो पार्टी, सांसद, विपक्षी नेता वो सब राइट टाइम रहते हैं, ये माना जा सकता है, ये ये होता है लोकतंत्र में, जिसको एब्सोल्यूट पावर मिलती है वो ये करता है।
हम्म।
लेकिन जनता क्या, जनता तो खुश है। आज उनको रेस्टोरेंट में आई लव यू कहने वाले मिल रहे हैं, नरेंद्र मोदी को तो 2001 से लोग लव यू लव यू कर रहे हैं।
हाँ।
और उस इस देश में तो कहा जाता है कि 70 साल का बूढ़ा व्यक्ति वो नौजवानों के बीच में ज्यादा लोकप्रिय ही है, पचास बावन चौवन साल वाला, अब तो चौवन हो गए, तो चौवन साल वाला राहुल गांधी, ये इसको कोई देखता ही नहीं। अब जाके लव यू लव यू शुरू हुआ है। सवाल ये है कि क्या ये जो लव है ये ऊपर की चाशनी है, अंदर कोई बहुत भयानक वाला जहर है जो इस लव के साथ और खतरनाक हो रहा है। आप कह रहे हैं कि भारत का चुनाव ठीक नहीं है, क्या कह सकते थे आप? आप कहते कि भाई हमारे ये दो मसले हैं, इसको किसी ने नहीं सुना। आप कह रहे हैं कि हमारा अकाउंट फ्रीज कर दिया गया। क्या आपने बताया कि इनकम टैक्स की भारत की जो धाराएं हैं उसके तहत नहीं हुआ, हम अपीलेट ट्रिब्यूनल में गए, अपीलेट ट्रिब्यूनल ने शर्त रखी कि ये ये करो, हमने नहीं किया। ये बताया उन्होंने? नहीं बताया। अब दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भारत के चुनाव आयोग की बात होगी तो कहा जाएगा कि मुख्य विपक्षी पार्टी को ऐसा कर दिया कि वो चुनाव नहीं लड़ सकता, मुख्य विपक्षी पार्टी के खाते को पूरी तरह से सीज कर दिया, जबकि ये गलत है। और उस खाते में कितनी रकम थी, क्या जो कांग्रेस पार्टी की पूरी इलेक्शन कैंपेन थी उससे चलती? फिर उसके आगे की बात, वो कह रहे हैं सारा कुछ डिजाइन किया गया नरेंद्र मोदी के हिसाब से। अब ये आप कह सकते हैं बड़ा लंबा चुनाव हुआ, चुनाव प्रचार मोदी हर जगह करें, ये आरोप लग सकता है, ये चुनाव के समय लगता है।
जी।
लेकिन जैसे ही आप कहते हैं कि ये 240 सीटें नहीं आती, इसका मतलब यह है कि जिस चुनाव आयोग को दुनिया के 40 देश बुलाकर उससे चुनाव कराना, निष्पक्ष चुनाव कराना सीखते हैं, उसके ऊपर आरोप लगा रहे हैं।
जी जी।
ये खतरनाक काम राहुल गांधी कर रहे हैं।
हालाँकि ये आरोप भी नया नहीं है, ये आरोप पहले लगा चुके हैं, ये वो ये आरोप भी पहले लगा चुके हैं वो।
नहीं, लेकिन मैं कह रहा हूं ना कि जो कुछ अभी वो बोल रहे हैं वो दुनिया के अलग अलग यूनिवर्सिटीज के, जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी थी शायद, वहां बोल रहे थे, ये यूनिवर्सिटीज के पेपर में, रिसर्च पेपर्स में शामिल हो गए।
मैं मैं लेकिन आपने जो जहां से शुरू किया मैं उस बात पर आता हूं। आपने कहा कि राहुल गांधी एक लंबे वक्त तक एक विषय पर बहुत फोकस के साथ नहीं बात कर सकते, मुझे तो उल्टा लग रहा है। राहुल गांधी वही बात बार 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 कह रहे हैं। आप रिपिटेटिव तो कह सकते हैं राहुल गांधी को, लेकिन राहुल गांधी का फोकस क्लियर नहीं है, ये बात तो मुझे गलत लग रही है। उनका फोकस बिल्कुल क्लियर है।
भाई गुस्से में गाली देने के लिए बुद्धि थोड़ी नहीं लगानी पड़ती है, तो तो बार बार आप गाली दे सकते हैं, बढ़िया गाली दे सकते हैं। जहर फैलाना है आपको, एक दूसरे से लड़ाना है, तो इसमें कहां दिक्कत है? दिक्कत कब है? जब आपको अच्छी बात करनी है, जब आपको लोगों को बढ़िया बात बतानी है कि अच्छा यार इस रास्ते पर चलो, एक बार सुनेगा, दो बार सुनेगा, आपको तर्कपूर्ण तरीके से उसको वहां तक पहुंचाना है। राहुल गांधी वो नहीं कर सकते हैं,
राहुल गांधी ने कहा मैं कन्विंस्ड हूं कि इस देश का नब्बे फीसद को, नब्बे फीसद है ही नहीं टॉप लेयर में।
ठीक है, नब्बे फीसद नहीं तो नब्बे फीसद कौन है?
यही उनका एक सिंगल ट्रैक है, इसी पर वो चल रहे हैं।
मैं यही तो कह रहा हूं, वो सिंगल ट्रैक इस देश में कहा ही जाता है कि दलित और मुस्लिम बेस, उनका जो वोटर बेस है ये, यानी अपने वोटर बेस को उन्होंने एकदम से नीचे करके रखा, गड्ढे में गाड़ दिया, उभरते उभरते यहां पहुंचे। उसके पीछे की समस्या है। नरेंद्र मोदी उस 90% को काम, पहले उस पर काम कर चुके हैं, काम कर रहे हैं, इसलिए उनकी मुश्किल है, इसलिए ये सब कर रहे हैं वो।
ठीक है, चलें। अरे ठीक, अब मैं जरा दूसरा बयान भी सुनवा दूं इससे रिलेटेड, जहां हम पहुंच गए, फिर इस पर आगे बात करते हैं। जो बात मैंने अभी कही, उन्होंने कहा नब्बे फीसद फीसद जनसंख्या का प्रतिनिधित्व नहीं था। फिर उन्होंने यह भी बताया कि मैं ये बात कह तो बहुत अरसे से रहा था, लोग समझ ही नहीं रहे थे, लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि मैं तुम्हारे बारे में ही कह रहा हूं भाई कि तुम्हें कुछ नहीं मिला इस देश में। उनकी बात तो ये मतलब निकलता है। आ, लेकिन फिर, फिर मुझे एक बैठक में किसी ने एक आइडिया दिया और वो आइडिया ऐसा क्लिक किया कि शॉक वेव की तरीके से पूरे देश के अंदर एक लहर फैल गई और नतीजा आपके सामने।
अरे वो तो यहां तक कह गए कि नहीं रहे।
सुनिए,
90% of India, OBCs, Dalits, Adivasis, they don't play the game. They're not even in the game. Out of the top 200 businesses in India, right, there's almost no ownership of 90% of the population. I can tell you that in the highest courts of the country, there's almost no participation of 90% of India. I can tell you, uh, that in the media, national media, anchors, journalists, there is zero participation of lower caste, OBCs, Dalits, Adivasis, right? So, and, and the people know this. It's not that this is, this is not known. The large mass of people understand this, and they look, look at India and they say, okay, where is our participation?
जो बात इसमें नहीं आई वो मैं पूरी कर देता हूं। विजय जी, उन्होंने कहा कि भाई या ये बातें मैं बहुत अरसे से कह रहा था लेकिन क्लिक नहीं कर रही थी, तो मीटिंग में हमारे किसी ने मुझे आइडिया दिया कि संविधान वाला, कि आप ये संविधान क्यों नहीं दिखाते लोगों को पॉकेट से निकाल करके और बोलिए कि ये संविधान खत्म हो जाएगा। और मैंने कहना शुरू किया और इससे लोगों के बीच में सच में एक डर आया कि हाँ ये तो बात सही है, हमारा, हमारा आरक्षण संविधान सब ले जाएंगे। और फिर वही कि भाई नब्बे परसेंट तो कहीं है ही नहीं, राहुल जिसको वो कह रहे हैं कि फोकस क्लियर नहीं है,
मैं समझता हूँ कि मैं व्यक्तिगत तौर पर बात नहीं करना चाहता कि राहुल गांधी क्या सोचते हैं क्या नहीं, लेकिन जो इश्यूज हैं उस पर एक तो आपकी बात से मैं सहमत हूँ कि वो बहुत फोकस्ड है,
हम्म।
फोकस नहीं है ऐसा नहीं है, बहुत फोकस्ड है। और वो जो हमने शायद पहले भी चर्चा की थी कि वो वुड पैकर की तरह से एक इशू पर बार बार चोट कर रहे हैं, ताकि वो धीरे धीरे करके आपको, जैसे उन्होंने कहा कि पहले लोगों को समझ में नहीं आती, वो अब समझ में आ रही है, ये उनका मानना है।
चोट कर रहे हैं।
दूसरा जो उन्होंने कहा कि संविधान की बात जो आपने जिक्र किया, मैंने नहीं सुना, तो वो सही बात है, उनका आइडिया क्लिक कर गया।
हाँ।
इलेक्शन में उसका इम्पैक्ट तो पड़ा ही है, कुछ ना कुछ तो असर वहां पर हुआ है और लोगों को लगने लगा।
जो उन्होंने कहा वो एक्शन मेरा संविधान निकाल के दिखाना, हाँ हाँ,
हाँ हाँ हाँ, तो मतलब वो एक क्लिक कर गया ना आइडिया कि लोगों को लगा कि हाँ ये बात गंभीर मसला है, संकट है।
जो बात उन्होंने चुनाव को लेकर कही, मैं समझता हूँ कि चुनाव को लेकर वो पहले चर्चा कर रहे थे कांग्रेस और विपक्षी दल ईवीएम को लेकर कि ईवीएम ठीक नहीं है ये। अब उन्होंने कहा कि स्वतंत्र चुनाव नहीं हो रहे, कंट्रोल्ड चुनाव है। वो बात उनकी ठीक हो सकती है कि भाई चुनावों को लंबे समय तक एक स्पैन में किया गया, ध्यान रखा गया, नहीं रखा गया, लेकिन चुनाव आयोग जब चुनावों की तिथि निर्धारित करता है, यदि लोकसभा चुनावों की, तो वो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के साथ तय करता है। ये ऑफिशियल सिस्टम है,
हम्म
समझे? इसको आप समझिए, क्योंकि उसमें उनका दोनों सरकारों का इन्वॉल्वमेंट होता है। उनकी जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, एडमिनिस्ट्रेशन है, उन सब का इन्वॉल्वमेंट होता है। इसलिए इसमें कोई चोरी वाली बात नहीं हो रही होती है, सरकारों के साथ उसका डिस्कशन होता है। और डिस्कशन इस लेवल पर भी होता है कि किसी राजनीतिक दल ने, जैसे अभी हुआ हरियाणा के चुनाव में कि भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि भाई ये चुनाव एक तारीख के बजाय पाँच तारीख को होने चाहिए, तो वो उन्होंने कंसीडर किया और उस बात को भी आगे बढ़ाया।
हम्म।
कई बार होता है, बहुत सारे त्योहारों को लेकर, बहुत सारे मौसम को लेकर, सब जगह होता है।
राजस्थान में कुछ हुआ था, कुछ ऐसा वहां उस वक्त आस्था का विषय था, ऐसे कई चीजें हैं।
तो नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि वो सिस्टम में ही शामिल है, लेकिन स्वतंत्र चुनाव हुए कि नहीं हुए, मैं समझता हूँ किसी भी राजनेता को, हिंदुस्तान के राजनेता को डेमोक्रेसी पर भरोसा रखकर जो भी नतीजा है उसको मैंडेट का सम्मान के तरफ से देखना चाहिए कि हम जनादेश का सम्मान करते।
जब वो ये मानते हैं कि अगर कि, कि इस चुनाव में मोदी को हारना चाहिए था, अगर अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते तो मैं उनकी बात कर रहा हूं, उनको
जब दो नहीं, वो हारना चाहिए था,
लेकिन अगर
हाँ ठीक है,
ऐसा लगता है।
लेकिन अगर कंट्रोल्ड होता तो 400 पार
हाँ मैं कह रहा हूँ कि जना, मैं कह रहा हूँ
सरकार नहीं आई ना,
होता ना भाई,
चुनाव, मैं कह रहा हूँ
सरकार नहीं बनी ना, वो कह रहा है मेरी सरकार, उनकी नहीं हमारी सरकार बननी चाहिए थी।
ठीक है, वो बात उनकी ठीक है।
लेकिन कंट्रोल्ड होता तो 400 पार होता ना, ये भी तो सवाल लोगों के मन में आएगा, कैसी मूर्खतापूर्ण बात है।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए चुनाव के दौरान ये,
अगर कंट्रोल कोई करेगा तो क्या करेगा, कहेगा अच्छा इतना करके दे दो, कमाल है।
चुनाव के दौरान, चुनाव के दौरान ये बात करना ठीक है। चुनाव नतीजों के बाद हमेशा, जब भारतीय जनता पार्टी की दो सीट आई थी उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, उन्नीस सौ सतहत्तर में इमरजेंसी के बाद के चुनाव हुए थे,
हम्म
ठीक बात है।
तब भी किसी ने इस तरह का आरोप हमारे चुनाव आयोग पर नहीं लगाया था। हालांकि उसके बाद चुनाव आयोग बहुत बदला है, बहुत मजबूत भी हुआ, हमारा सिस्टम भी बहुत मजबूत हुआ। तो वो एक, और इस तरह की बात करना कि स्वतंत्र चुनाव नहीं हो रहे, कंट्रोल्ड हो रहे हैं, इन बातों का कोई मतलब नहीं है। और हिंदुस्तान की जनता भी उसको उस तरह से नहीं ले रही, क्योंकि जैसी डेमोक्रेसी हमारे यहाँ पर है, दुनिया के जो ऑब्जर्वर्स हैं वो भी वहाँ पर आते हैं, डिप्लोमेट्स भी आते हैं, सब लोग आते हैं, लेकिन उनकी ज़रूरत ही नहीं है। हिंदुस्तान की जनता को अपने सिस्टम पर भरोसा है। थोड़ी बहुत गलतियाँ, सही बातें हो सकती है, वो बात ठीक है उनकी कि जो कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज किया गया वो एक सवाल था, और वो सवाल गंभीर सवाल था कि जो एक विपक्षी पार्टी है, मजबूत पार्टी है, उसका फ्रीज कर दिया गया।
हम्म। नहीं, उन्होंने कहा हाँ हमारे अकाउंट फ्रीज कर दिए, मीडिया हमारे खिलाफ है, इंस्टीट्यूशंस पर कब्जा है, एजेंसियां हमारे खिलाफ लगा दी गई हैं और इलेक्शन कमीशन भी, ये सब उन्होंने कहा।
वो नहीं, ये सब आरोप कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। मैं मीडिया से ज़्यादा इलेक्शन कमीशन को लेकर, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल एजेंसी है जो हमारे पूरे डेमोक्रेटिक सिस्टम पर भरोसा करती है, और वो उनका आरोप ठीक है जी।
ठीक है सर, और मैं आपका उदाहरण लेकर के जा रहा हूं। आपने कहा एक वुड पेकर की तरीके से, मतलब एक जगह पर बार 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 चोट कर रहे हैं और वो खुद कह रहे हैं कि हाँ वो पहले काम नहीं आ रही थी, अब मेरे काम आई है।
मैं बहुत फोकस्ड, हाँ वो बहुत फोकस्ड है, हाँ।
ठीक, अब सर ये 19 की बात, 14 और 19 के इलेक्शन जरा देखिए। 14 में नरेंद्र मोदी चैलेंजर थे, राहुल गांधी खुद सत्ता में थे।
और इसलिए जवाब उनको देने थे, नारे उनको गढ़ने थे। दूसरी ओर जब उन्नीस का इलेक्शन आया तब लोग कहते थे भाई कोई ना नेता है ना पीछे कोई मुद्दे हैं इनके, क्या लड़ेंगे ये मोदी से। और हमने नारा भी दिया तो क्या दिया, चौकीदार चोर है। एक ऐसी चीज का इल्जाम मोदी के ऊपर लगाया जो बाय एंड लार्ज जनता नहीं मानती कि मोदी पर्सनली करप्ट हो सकते हैं। इस बार लोग कह रहे हैं हाँ नेता भी मिल गया राहुल गांधी में और एजेंडा भी मिल गया, ये जो उन्होंने पिछड़ों का एजेंडा उठाया। इसीलिए राहुल गांधी ने एक बात और कही इसी इंटरव्यू में, this idea is now unstoppable, आप इसे रोक ही नहीं सकते। नब्बे परसेंट लोगों को बात समझ में आ गई है, वो अपना हक लेने के लिए आगे खड़े होंगे ही होंगे।
कांग्रेस को वोट कितना परसेंट मिला है?
कितना बोला सर?
तो अब सब <laughs> वही आप जो है ऐसा
बीस परसेंट, बीस परसेंट
उन्नीस उन्नीस बीस प्रतिशत।
सुनिए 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 सुनिए,
बीस परसेंट है, उन्नीस पॉइंट एट
सर निकाल रहा हूं, आपने एकदम फैक्ट वो मांग लिया मुझसे
नाइनटीन
नहीं नहीं, उन्नीस बीस
आंकड़ा।
नहीं ना हमको
पॉइंट एट टू है ना।
प्रतिशत
पता है ना भाई, हमको पता है बीजेपी को वोट जो है सैंतीस परसेंट है।
हाँ।
पिछली बार भी बीजेपी का वोट सैंतीस परसेंट था, पॉइंट पॉइंट फाइव परसेंट का अंतर आया है।
अंतर आया।
हम्म
इसलिए ऐसा है, देखिए इसमें दो विषय आपके बात का मैं उत्तर दूंगा।
हम्म
राहुल गांधी जो विदेश में बोल रहे हैं, क्या वाकई उनको सुनने के लिए उसी तरह लोग आ रहे हैं जैसे नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए आते हैं? पहले तो ये तुलना करने की आवश्यकता है।
हम्म
भाई इतना कुछ होने के बाद वो विपक्ष के नेता हैं, निन्यानवे सीटें उनकी है, सरकार है, पहले सुन, तो कम से कम एक प्रभावी कार्यक्रम तो करो।
इक्कीस परसेंट वोट है। हाँ बोलिए।
आप जो है छात्रों के बीच जाके एक हॉल में भाषण दे दे रहे हैं, एक आदमी बैठा हुआ है, कोई काउंटर क्वेश्चन कर ही नहीं रहा है।
अरे वो उनका स्टाइल है।
ना ना भाई यही तो पहले सुनिए ना, उनका स्टाइल नहीं है, यह मजबूरी है कि उन 2017 से जो उनके लोगों ने कोशिश की कि नरेंद्र मोदी को विदेशों में भी प्रधानमंत्री बनने के बाद जो प्रोजेक्शन मिल रहा है, दुनिया भर का भारतवंशी उसके साथ खड़े हो रहे हैं, नेता उससे प्रभावित हो रहे हैं।
हम्म
अगर राहुल जी को राजनीति करनी है तो उसी के पैरेलल विदेश यात्राएं करके और अपनी बात रखनी पड़ेगी। एक सभा तो किसी बड़े हॉल में कर लें राहुल गांधी, और वहां बताएं भारतीयों के बीच बात करें, वो कहा
तो आप कह रहे हैं राहुल गांधी मेडिसन स्क्वायर पे चाहे भी तो इतनी भीड़ नहीं बुला सकते।
मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन करके दिखाएं ना पहले, तब तो आएगा मुकाबला। अब दूसरे आते हैं। देखिए दूसरी बात है कि क्या विदेश के लोग, वहां के जो अमेरिका की अखबार है, आज हमने हमने थोड़ी बहुत ढूंढने की कोशिश की है, मुझे तो नहीं मिला है। जरा आप अपने
तो सर प्रधानमंत्री थोड़ी है, आप कह रहे हैं अखबारों में क्यों नहीं छप रहा है?
तो इसीलिए तो मेरी बात आप तो एकदम से परेशान हो गए राहुल, लगता है जैसे आपकी लाल गुलाबी जो लाल गुलाबी
ये मुझे ट्रोल कराएंगे आज, ये उन्होंने सोच लिया।
आज
लाल गुलाबी कोट और पैंट जो इनका है, ये पता चला कि भाई नेहरू जी का रुमाल का कहीं अंश तो इसमें ना आ गया है कि आप बार बार टोक रहे भाई। यही मैं जरा
अच्छा, आज आज अवधेश जी ने जिसको कहते हैं कि थोड़ा डिग्री बदल दिए। हाँ?
बोलिए सर, बोलिए सर।
डिग्री रहती है सर, डिग्री रहती है। तो ये देखने की आवश्यकता है कि क्या जहां वो जा रहे हैं वह जो कुछ कुछ भारतीय हैं जो पहले से अभियान चलाते रहे हैं, जो कि हमारे यहाँ टूल किट्स के, के, के पार्ट रहे हैं किसान आंदोलन के समय, भारी संख्या में ऐसे लोग हैं। उसके अलावा क्या अमेरिका का कोई बड़ा थिंक टैंक बुद्धिजीवी इस बात को स्वीकारने आ रहा है कि नहीं आ रहा? एक।
दूसरा जो आपने कहा, देखिए एक ही टेप पहले होता था, एक ग्रामोफोन आपने सुना होगा, एक रिकॉर्ड घूमता रहता था, सुई एक जगह अटक जाती थी और इको करता रहता था, फिर सुई को हिलाना पड़ता था। अब मैं आपको कोट करके बता सकता हूं कि 2017 में लगभग यही बात उन्होंने बोला है, <laughs> दो, 2018 में यही बात बोला है, 2019 में यही बात बोला है, और पिछले साल जो अमेरिका में थे मैं पॉइंट्स बना के लाया हूं, अगर आप कहेंगे तो मैं बोल दूंगा, ठीक यही बात वो बोल रहे हैं। तो अब ये जो बार बार आप बात बोलते हैं, इसके पीछे क्या होता है? जो गोएबल्स का सिद्धांत लोग मानते हैं कि एक झूठ को 100 बार बोलो तो कुछ ना कुछ लोग तो सच बोलने मान, सच मान जाएंगे। कि एक छवि इंटरनेशनल लेवल पर पहले खराब करो देश के अलावा, कि एक भारत में जो है ये जो नेशन स्टेट है यही क्वेश्चन में आ गया है, हर चीज पर इसका कब्जा है, उसमें हम लोग फाइट कर रहे हैं, फासिस्ट शासन है, इसमें सिखों को, दलितों को, मुस्लिमों को, आदिवासियों को, सबका दमन हो रहा है, ये वो पिक्चर जा रही है। एक तो ये है। दूसरा है कि दुनिया में बहुत सारी संस्थाएं भारत के आदिवासियों पर काम कर रही है, कर रही है ना, हमारे यहाँ के इकोनॉमी पर काम कर रही है, वो भी रिपोर्ट देती है।
जी।
हमारे यहाँ आकर के लोगों ने पुस्तकें लिखी हैं इस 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 10 साल के अंदर पर, वो भी दुनिया में जा रही है और वो भी अखबारों में छप रही है। इसलिए मेरा अपना मानना है कि विदेश पर ज्यादा ध्यान देने से पहले कुछ देश के अंदर ही हमको एक एक दो फैक्ट रखना चाहिए। प्रेम की बात कर रहे हैं, मैं आपको एक आरएसएस का गीत जो है, ये उन्नीस सौ बावन तिरपन का गीत है, आज का नहीं है।
हम्म
अब आप कहें तो मैं जैसे भी चाहें आप सुना दे सकता हूं।
गा के सुनाई सर।
नहीं नहीं <laughs> देखिए शुद्ध सात
अब तो मैं रोक, अब इन्होंने तो मुझे
ठीक है ठीक है ठीक है, सुनिए ना, वो भी कर देंगे अगर आवश्यकता, हमारा तो गला अच्छा नहीं है।
हाँ चलो बोलिए।
शुद्ध सात्विक प्रेम अपने कार्य का आधार है, दिव्य ऐसे प्रेम में ईश्वर स्वयं साकार है। आगे गा दूं। प्रे, प्रेम जो केवल समर्पण भाव को ही जानता है, और उसमें ही स्वयं की धन्यता बस मानता है। राष्ट्र भर में स्नेह भरना साधना का सार है, शुद्ध सात्विक प्रेम अपने कार्य का आधार है।
बहुत अच्छे सर।
अंतिम दो पंक्ति इसका बड़ा है। अब आप सोचिए प्रेम कहाँ है। भरत जननी ने किया वात्सल्य से पालन हमारा, भरत जननी ने किया वात्सल्य से पालन हमारा, है कृपा इसकी मिला यह प्राण तन जीवन हमारा, है कृपा इसकी मिला यह प्राण तन जीवन हमारा। बस भक्ति से हम हो समर्पित, भक्ति से हम हो समर्पित, बस यही अधिकार है।
ये आरएसएस संघ का गाना है,
जी, संघ का गाना है और आज का नहीं है, ये करीब करीब पचासी तिरासी साल से ऐसे अनेक गीत मैं आपको सुना सकता हूं।
मतलब संघ आप कह रहे हैं कब से I love you कह रहा है, और आज राहुल जी यहाँ कह रहे हैं कि मैं कहने निकला हूं।
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये, ये जो नहीं, ये कार्य का आधार है, हमारे कार्य का आधार ही शुद्ध सात्विक प्रेम है, लेकिन इसमें केवल समर्पण चाहिए।
हम्म ठीक है।
तो इसलिए कह रहा हूं कि हमारे देश के अंदर जो वातावरण बना है ना, उसको समझने समझाने की जरूरत।
तो राहुल गांधी कोई नई बात नहीं कह रहे, अब जो उनका एजेंडा है वो झूठ
झूठ भी बोल नहीं नहीं, राहुल गांधी एक निहायत ही फासिस्ट शक्ति की तरह, गोएबल के एक समर्थक की तरह वो दुनिया में जाकर के उसी प्रकार से झूठ बोल रहे हैं जिस प्रकार से दुनिया भर के फासिस्टवादी करते हैं।
जी। ऑलराइट, आप सर।